हेलो गाइज और बैसेस मैं सुरच कुमार और आज मैं रिप्लाइ दूंगा हाउसपूल 4 के रिवीव पे क्योंकि बहुत लोग में इसको बोल रहे कि तू बायस जो गया है फेक रिवीवर हो गया है यू लॉस्ट रिस्पेक्ट यू फैन यू लॉस्ट यू सब्सक्राइब बस यह वह यह वह मैं आज सारे चीजों का रिप्ला दूंगा चली थोड़े दोर पहले जाते हैं जहां पर फिल्म रिलीज होती है गोलमाल अगेन एंड टोटल धमाल सेम आज के टाइम पर जो भी कॉमेडी जा रहे है सब ब्रिनलेस कॉमेडी हाउसपूल 3 भी लेलो ब्रि टल धमाल आती है गोलमाल अगेन आती है उसमें हमें सेम टाइप के सारे चीज़े देखने मिलते हैं लेकिन तब कोई कुछ नहीं बोलता है नो नेगेटिविटी नथिंग इवन ओडियंसे क्रिटिक्स एव्रिवन इस लविंग सब बोल रहे हां मजा रहे हां मजा रहे मज आ रहे हम इंजॉई कर रहे फिल्म थेटर के अंदर नाच रहे पूरी की पूरी तरह दिल खोल के हस रहे सब कर रहे पर ऐसा क्यों बोल रही कि यह शिट मूविस को तुने ऐसे बोल दिया और मैंने एक और चीज नोटिस की जिसने हाउसपूल 4 के बारे में अच्छा रिव गुष्टर रहे यह शर्विट होत अच्छी तो हम किया करते उनके विचार को लेकर हम फिल्म देखने जाते हैं पिर जहां जा के नोटिस करते नोब सुनके विचारों को ना दिमाग में डालके रखे रहे ते कि हा यह तो सहीं बोला अरह तो एसे हीं लग रहे तो हमारे द तोलसी दास भी मेरे उपर वाइन फेकते रहेंगे उपर से क्या लाइन बोल दी मैंने यार यही हो रहा है कि अगर चार क्रिटिक्स ने बोल दे तो सब लोग ने मान ले कि यार फिल्म डिजस्टर है फिल्म फ्लॉप है बट रियल ओडियंस को इनसे कोई फरक ही नहीं पड़ मैंने यह देखा है कि मैं जो observation रखते हो अपने फिल्म के accordance वह observation लोग ढूंड के फिर अपने वीडियो में बोलते मेरा वीडियो देखके मैंने ऐसे कितने बार नोटिस के कितने ऐसे चैनल जो मेरा थमनेल यूज करते जो मेरा पैटन यूज करते मेरा roasted review style यूज करते मेरा style यूज करते हैं मुझो कोई फरक नहीं पड़ते हैं पर मैं अपने audiences से कोई घदारी नहीं कर रहा हूँ मुझे फिल्म अच्छी लगी as a real audience I am not a critics I am not a critics you guys are considering me as a critics but I am not a critics मैं ऐसा वैसा कुछ हुई ही नहीं मैं normal लड़का हो जो जाता हो देखने picture and मैं अपने विचार रख अच्छे बुरे अच्छी लगी फिल्म अच्छा बोलता हो नहीं लगी मा बन करता हो अपने स्टाइल में अपने स्टाइल में लेकिन मैं ऐसा नहीं कि किसी तीसरे का सुनके किसी चाहते का message देखके मैं करूँ not at all anyways मुझे हाउस फुल फोर अच्छी लगी मैं मूपे बोल करें वह पहले ही अपको बोलते हैं यू डूट नीट फाइंड लोजिक इट सब्रें लेस कॉमेडी सब पहले ही बोल दे रहे बोलो तो हम क्यों उसमें एक्स्टा दिमाग लगाने जाए हम क्यों ना फिर देखने जा मज़े करें अगर हमें पहले ही चीड़े उस मुझे त अगर मैं फोन में देखू तो मुझे भी हसने का वैसा फील आता है क्या सब मज़े कर रहे है तो वैसा अनुभा होता है कॉमेडी फिल्म का इस डिजास्टर इट सब्सक्राइब करते हैं मुझे पेड रिविव करना ही नहीं मेरे पास लाखो ऐसे मेल जाते हैं कि यह कर में पचास जार एक लाख रुपे देने ते हैं मैं को नहीं चीए यूओं बिलिव आट महीने तक मेरे यूटूब के एडसेंस अकाउंट ब्लॉक थे ब्लॉक आई डिडिन्ट रिसीव असिंगल मनी फ्रम यूटूब असिंगल मनी मैंने एक रुपे सब कुछे नहीं बाबा मैं एकदम नॉर्मल इंसान जैसा इंस्टाग्राम पर हर एक को रिप्लाय देता हो मैं एक दम जुक के सभी से बात करता हो सभी से जानता हो कि मेरी कमिया अच्छा है यह सारी चीजे मैं सानट जानता हो इसके लिए मैं आपको दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूँ लेकिन मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि अगर आप नाराज है तो मेरे लिए ये सब कोई मिनिंग नहीं करता है मेरे लिए आपसे बढ़ कर कोई नहीं मैं कभी life में पेड रिविव करूंगा निए और आप भी मुझे कभी लाइफ में critics consider करना निए बस मैं आपको दिल खोल हसाना चाहता हूँ सारे चीजें में कराना चाहता हूँ बस अगर मैं अभी भी बोलता हूँ अगर आपको मेरी ब प्रेट किया है तो आप मुझे बोल दीजे मैं रिविव बंद कर दूगा मेरा कोई हक निया कि मैं पब्लिक के साथ ऐसा वहवार करूं कि जहां पर पब्लिक मुझे दीपक कलाराखी सावन समझे मेरा ऐसा कोई हक निया मैं दिल से माफि मांगता हूँ अगर आप लोग को मेरी बाते कुछ भी बुरी लगे तो आप लोग मुझे बोल दो में रिविव बंद कर दूगा आप इंस्टाग्राम पर मुझे बता देंगे जो जो है मैं उसको सारे चेंजेस करूँगा लेकिन तीन नोवेंबर को मैं एक लास्ट का फोटेज चले बाइच लव यू